एक ऐसा घर जहां पर कोई रहने जाता था तो उसकी मौत हो जाती थी। तो यह स्टोरी होने वाली है एक भूतिया घर की, इसलिए आज आप जो वीडियो देखने वाले हो उसे देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो ये वीडियो अपने रिस्क पर ही देखना। तो बहादुर नाम के एक शहर में एक बेहद ही पुराना घर था। उस घर को सब लोग भूतिया अपशकुनी कहने लगे थे, क्योंकि जो भी वहां रहने आता था उनकी किसी न किसी कारण से मौत हो जाती थी। इसलिए वो घर खरीदने के लिए कोई भी तैयार ही नहीं होता था। एक बार विजय नाम के शख्स ने उस घर को बहुत ही सस्ते दाम में खरीद लिया और उसने अपने बेटे मोनू के साथ सारा सामान लेकर वहां रहने आ जाते हैं। घर में शिफ्ट होने के एक दो दिन में ही विजय को अपने आसपास अजीबोगरीब घटनाएं घटित होने का एहसास होने लगा। पहले तो वह इसे नजरअंदाज करता रहा, लेकिन जब उसके घर में ही का एहसास होने लगा तो वह सतर्क। एक दिन मोनू दौड़ता हुआ विजय के पास आया और कहने लगा कि वॉशरूम में पानी अचानक बंद हो गया है। उसने सफेद कपड़े में एक औरत को देखा है। इतना कहते ही मोनू अचानक चुप हो गया और विजय की ओर उंगली दिखाते हुए कहने लगा, पापा पापा, वो औरत आपके पीछे खड़ी है। इतना कहकर मोनू डर से चीखने लगा। विजय मोनू को गोद में उठाकर उसी वक्त घर से बाहर निकल गया। मोनू बहुत सहम सा गया तो उसका डर भगाने के लिए विजय ने उसके लिए कुत्ता खरीदा और उसे साथ लेकर तीनों घर वापस आ जाते हैं। फिर एक रात बहुत तेज बरसात में जब अचानक घर की बिजली चली गई तो विजय ने घर से झांक कर देखा तो आसपास के सभी घरों में बिजली थी सिवाय उनके घर के। तो उसे लगा कि जरूर पावर सप्लाई में कुछ गड़बड़ी हुई। इतने में विजय को मोनू के जोर से चिल्लाने की आवाज आती है। विजय दौड़ता हुआ टॉर्च लेकर उसके पास जाता है। मोनू को दोबारा से घर में वह औरत दिखाई देती। मोनू को सहमा देखकर विजय उसे अपने साथ बिजली ठीक करने के लिए पावर हाउस ले जाता है। उनका कुत्ता भी यहाँ वहां देखते हुए जोर जोर से भौंकने लगता है। विजय को आभास होता है कि कोई उनके पीछे पीछे आ रहा। पावर हाउस का दरवाजा खोलते ही विजय को सामने एक लाश दिखाई देती है। लाश देखकर मोनू भी डर के मारे चिल्लाने लगता है। विजय अपने बेटे को लेकर तुरंत दरवाजा खोलकर घर से बाहर भागने की कोशिश करता है, लेकिन घर से बाहर निकलते ही अचानक विजय का पांव दरवाजे के पास बनी लकड़ी की सीढ़ियों में फंस जाता है और बहुत कोशिश करने पर भी वह पांव बाहर निकल नहीं पाता। मोनू अपने पापा को बाहर खींचने की कोशिश करता, लेकिन काफी प्रयास करने पर भी वह विजय को बाहर नहीं निकाल पाता। कोई उपाय न सूझने पर मोनू अपने कुत्ते को लेकर वापस घर के अंदर चला जाता है और दरवाजा खुद ब खुद बंद हो जाता है। वहां विजय भी करीब 15 मिनट तक मशक्कत करने के बाद अपना पांव बाहर निकालने में सफल हो जाता है। विजय दौड़ता हुआ घर के अंदर जाता है और चारों ओर मोनू की तलाश करता है, लेकिन उसे न तो मोनू और न ही कुत्ते का कुछ पता चल पाता है। बहुत ढूंढने पर भी जब दोनों नहीं मिलते हैं तो विजय हार मान लेता है। उनको दोबारा मिलने की आस में वहीं रहने लगता है। कुछ दिन बाद विजय बिजली की लाइन को ठीक करने के लिए एक इलेक्ट्रीशियन को बुलाता है, लेकिन घर में दाखिल होने से पहले ही वह दरवाजे से उल्टे पैर भाग जाता है। विजय के पूछने पर वह कहता है कि आपके घर में एक औरत, एक बच्चा और एक कुत्ते का भूत दिखाई दे रहा है। इलेक्ट्रीशियन की बात सुनकर विजय उदास हो जाता है और उसे एहसास हो जाता है कि अब उसका बेटा कभी लौट कर नहीं आए।
जिसके बाद विजय वह घर छोड़कर चला जाता है और कभी लौटकर वापस नहीं आता है। दोस्तों, इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है कि किसी भी चीज पर अपना समय व धन निवेश करने से पहले अच्छी तरह से उस चीज को जांच पड़ताल कर लेनी चाहिए। अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर।